हमारे पास कामों की एक लंबी लिस्ट होती है हम बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन हमारे पास इसके लिए टाइम ही नहीं होता शफल लोग सारे काम करने की कोशिश नहीं करते वे सबसे important कामों पर focus करते हैं और फिर लगन के साथ उसे पूरा करते हैं दोस्तो आज मैं आप से ब्राइंड रेसी की बॉक एट डैट फ्रॉग हिंदी में सबसे मुश्किल काम सबसे पहले से टॉप टेंड टिप्स आप से सेयर करूंगा जिससे आप अपनी प्रोडेक्टिविटी वढ़ा सकते हैं और किसी भी काम को जल्दी कंप्लीट कर सकते हैं तो चलिए सुरू करत हैं बिना किसी देरी की काम की बात नंबर वन हर दिन की योजना पहले से बना लें आउथर कहते हैं कि अगर आपको किसी हाती को खाना हो तो कैसे खाएंगी जाहिर है आप इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके ही खा सकते हैं फीक ऐसा ही आप अपने गोल्स के साथ कर सकते हैं जब आपका गोल छोटे-छोटे टास्क में डिवाइड हो जाता है तो इन्हें पूरा करना ज्यादा आसान रहता है इसके लिए आउथर हमें 6P फॉर्मुला बताती हैं ये कुछ ऐसे हैं प्रॉपर प्रायर प्लानिंग प्रिवेंट पूर प्रफॉर्मेंस आउथर कह हैं कि आप अपने नेक्स्ट डे के टास्क को लिख लें इससे आपकी प्रोडेक्टिविटी 25 परसेंट बढ़ जाएगी अगर आपको कोई प्रोजेक्ट पूरा करना है तो फर्स स्टेप ये लें कि वो सारे स्टेप लिख लो जो आपको अपना गोल अचीब करने में चाह करें इमेजिन करो कि आपको कुछ इंपोर्टेंट पीपीटी स्लाइड बॉस के लिए तयार करना है और आपका लंच टाइम हो रहा है तो आप पहले क्या करोगी जाहिर सी बात है बॉस की पीपीटी का स्लाइड बनाना ज्यादा इंपोर्टेंट है और यही 80-20 रूल है ज थालते रहते हैं और फालतू के कामँ में बीजी रहते हैं और इसलिए कई बार उन्हें लगता है कि वो बीजी हैं कुछ काम कर रहे हैं जब कि असकल में उसकाम की रिएल कुछ नहीं होती है next a b c d e में थड़का लगातार इस्तिमाल करें जैसा कि नाम से ही पता चलता है ए आपका सबसे important frog है बी वो टास्क है जो आपको करना चाहिए लेकिन अगर आप नहीं भी करते हैं तो life में ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा c ऐसा टास्क है जिसे करना ठीक रहेगा लेकिन इसे ना करना आपकी life को बिल्कुल भी effect नहीं करने वाला d एक ऐसा टास्क है जो आप किसी दूसरे को assign कर सकते हैं e वो टास्क है जो आप avoid कर सकते हैं और ये आपकी life में कोई effect नहीं डालेगा आपको काफी strictness दिखानी पड़े जैसे आप किसी meal को prepare करने से पहले सारी चीजे arrange करके रख लेते हैं ताकि time और approach बच सके यही same चीज working के साथ भी है अपने काम की starting से पहले हर चीज arrange कर लें इसे जितना हो सके उतना आराम दायक बनाएं ताकि जब आप start करें कोई भी चीज आपको रोक न सकें अगर आप त जीए next अपनी योग्यता बढ़ाओ अगर आप success चाहते हैं तो सीखना कभी न छोड़ें कुछ न कुछ हमेशा सीखते रहिए क्योंकि अगर आप time के साथ better नहीं होंगे तो जाहिर है कि आप आगे progress नहीं कर रहे हैं जो भी आपके weak points है इन्हें दूर करें और खुद को better से better बनानी की courses करें और learning तो कभी न छोड़ें दोस्तों दुनिया में हर चीज सीखी जा सकती है ये तीनी step है जिने follow करके आप अपने field में master बन सकती हैं फर्स्ट जो भी आपकी field है उसके बारे में at least 60 minute daily पढ़ें इसके बाद उससे related course या seminar attend करें ताकि आप उस field में और भी better ह हो जाएं और finally अपनी कार में travel करते वे audio program सुनें next अपनी विशेश योग्यताओं की leveraging करें यनि की leverage your special talent खुद से लगातार ये सवाल पूछते रहें कि मैं किस चीज में अच्छा हूं मुझे किस काम में मजा आता है और past में कौन सा काम मेरी सफलता के लिए सबसे ज़्याद अगर मैं कोई काम बेहतरीन तरीके से कर सकता हूं तो वह कौन सा होगा हर किसी को अपना best skill पता होता है और वह उसे training और knowledge से नरिस करता रहता है यानि unique value को जानो और फिर उन्हें नरिस करो next अपनी बाधाओं को पैचान है सफल लोग हमेशा बाधाओं का wish lesson इस सवाल से start कर जिसने मुझे पीछे रोक रखा है वे अपनी जिंदगी की पूरी जिम्मेदारी लेते हैं और अपनी समस्या के कारण और समाधान दोनों ही के लिए अपने भीतर जांकते हैं सिमित करने वाले योग्यता का अपने भीतर पता लगाने के लिए आपमें गहराई से जांकने क इमानदारी होनी चाहिए यह वह योग्यता है जिससे लक्ष हासिल करने की आपकी गती तै होती है पूशते रहें मेरे मन चाहे परिनाम पाने की गती किस चीज से तै होती है आपके लिमेटिंग फैक्टर्स 80% तो इंटर्नल होते हैं जैसे की क्वालिटीज और एबिलिटीज और 20% होते हैं जैसे की आपके कम्पीटर्स नेक्स्ट खुद पर दवाव डालें दुनिया ऐसे लोगों से भरी पड़ी है जो इस बात का इंतिजार कर रहे हैं कि कोई आए और उन्हें वैसा इंसान बनने के लिए प्रिरित करें जैसा वे बनना चाहते हैं दिक्कत यह है क कोई भी उनकी मदद के लिए नहीं आ रहा है यह लोग उस सड़क पर बस का इंतिजार कर रहे हैं जहां से कभी कोई बस गुजरती ही नहीं है अगर वे अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी नहीं लेते हैं और खुद पर दवाव नहीं डालते तो वे हमेसा इंतिजार ही करत बसरते आप ठाल लें, लीडर वनना है तो खुद पर प्रेसर डालना होगा, देर तक काम करने की हैबिट बनाना होगा, खुद को आगे बढ़ने का मौका देना होगा, नेक्स्ट, अपने प्रेसनल पावर को मैक्सिमाईज करें, आपका सरीर एक मसीन की तरह है, जो एनरजी पैदा करने के लिए भोजन, पानी और बिसराम का उपयोग करता है, और इसी एनरजी से आप अपनी लाइप और जॉब्स के इंपोर्टेंट काम करते हैं, काम के खत्म ह होते होते प्रोडेक्टिविटी खत्म होने लगती है, ज्यादा दिर तक काम करने का मतलब है कि आप ज्यादा टाइम में थोड़ा ही काम पूरा कर पाएंगे, अगर आप कुछ प्रोडेक्टिव नहीं कर रहे हैं, तो सारी रात जागना बेकार है, प्रोडेक्टिव लाइ में पूजेटिव सोचें, बोलें, जो कुछ आपके हाथ में होता है, उसका पूजेटिव मेनिंग निकालें, आप्टिमिस्टिक बनना सीखा जा सकता है, जो कि आपके लाइप के हर एस्पेक्ट को एफेक्ट करेगा, इसके लिए आप हर सिच्वेशन में अच्छाई हर परिशानी का कोई सल्यूशन देखें, आप्टिमिस्टिक लोग हमेशा अपने गोल के बारे में सूचते हैं और बात करते हैं, उनके माइंड में यही चलता रहता है, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, और उन्हें अपना गोल अचीब करने के लिए अब क्या करना चाहिए दोस्तो ये थे सबसे मुश्किल काम सबसे पहले की समरी, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए